हेलो गाइज, नमस्कार, प्रणाम। मैं निर्भय सर एक बार फिर से आप लोग सभी का हम अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म EduFiber पे स्वागत करते हैं। तो मेरे दोस्त, मेरे भाई और मुझे चाहने वाले मेरे नौजवान साथी, जितने लोग भी झारखंड सीजीएल का तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बेहद खुशखबरी की बात यह है कि चौदह और पंद्रह अक्टूबर को झारखंड सरकार द्वारा ये प्रस्तावित कर दिया गया है कि झारखंड सीजीएल का एग्जाम होने वाली है। और आप लोगों से मैं उम्मीद करता हूं कि आपकी जो रक्षाबंधन है वो मस्त गुजरी होगी, ज़बरदस्त गुजरी होगी। बहुत लोग आज मना रहे हैं रक्षाबंधन, बहुत लोग कल मनाए होंगे रक्षाबंधन, बट आपकी रक्षाबंधन एकदम मस्त हो, ज़बरदस्त हो और आपकी भाई और बहन का प्रेम एकदम बना रहे और ऐसा आशीर्वाद आप लोग दोनों से एक दूसरे को मिले कि आपकी सिलेक्शन पक्की हो। तो आज लेकर आया हूं मैं झारखंड सीजीएल की साइंस की प्रैक्टिस नंबर छियालीस लेकर आया हूं। कौन सी लेकर आया हूं मेरे दोस्तों? छियालीस लेकर आया हूं। और इस छियालीस में मैं आपको बीस एकदम तगड़ा क्वेश्चन करवाने वाला हूं। और देखना, आज जब आप झारखंड सीजीएल का पेपर देके आओगे तो आपके बीस में से बीस क्वेश्चन हमारे इन्हीं प्रैक्टिस सेटों से आने वाला है। और मैं बीस एकदम प्रीवियस ईयर लेकर आया हूं, है ना। साइंस प्रीवियस ईयर क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन, यानी मैं जो भी क्वेश्चन लेकर आया हूं वो साइंस का प्रीवियस ईयरों में क्या है, पूछा हुआ है। तो यानी कि आपको ये भी देखने को मिलेगा कि साइंस के क्वेश्चन प्रीवियस ईयरों में कैसे बन के आई है और आने वाले एग्जामों में किस प्रकार से पूछी जाने वाली है। तो आइए ना लेट करते हैं ना वेट करते हैं, बस आप लोग का काम क्या है, जल्दी जल्दी से अपने दोस्तों को एक बार शेयर करते हुए सारे लोग मेरे दोस्त आ जाओ। जल्दी जल्दी से एक मिनटों के अंदर, एक मिनट का समय आपको मैं देता हूं और अपने सारे दोस्तों को एक बार लिंक फॉरवर्ड कर दो मेरे दोस्त, मेरे भाई और मुझे चाहने वाले जोहार साथियों। जल्दी जल्दी से एक मिनटों के अंदर अपने सारों दोस्तों को, सारे जितने चाहने वाले हैं आपको हों, जहां जहां आप जैसे जैसे जुड़े हुए हैं सभी जगह एक बार फॉरवर्ड कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इस क्लास को लोग देख पाए और झारखंड सीजीएल जैसे एग्जामों को निकाल पाए। चलिए ना लेट कीजिए ना वेट कीजिए, एक मिनट के अंदर सारे लोग शेयर कर दीजिए और इससे बाहर कुछ भी आने वाला नहीं है। आज इकतीस अगस्त है, यानी इकतीस अक्टूबर, यानी कि मेरे पास लगभग लगभग आपको पैंतालीस दिन का समय है। मैं आपको कल बताऊंगा कि कैसे हम लोग पैंतालीस दिन के अंदर झारखंड सीजीएल को बर्बाद कर देंगे। झारखंड सीजीएल जैसे एग्जामों को बताऊंगा कैसे निकालेंगे। आपको पैंतालीस दिन का एक प्लानिंग बताऊंगा कि हम लोग ये जो पैंतालीस दिन जो बचा है इसमें अपनी कैसे पढ़ाई करेंगे कि हम लोग झारखंड सीजीएल को निकाल देंगे। ये कल मैं आपको बताऊंगा, यानी कि एक अक्टूबर के दिन, ठीक है, एक सितंबर के दिन, एक सितंबर को मैं ये बात बताऊंगा। चलिए तो ना लेट करते हैं ना वेट करते हैं, सीधे लेते हैं आज का पहला क्वेश्चन।
देखिए ये कितना बेहतरीन क्वेश्चन में से एक है और ये क्वेश्चन साइंस का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, यानी ये किन्हीं न किन्हीं एग्जामों में क्या किया गया है, पूछा गया है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि अगर आपकी तैयारी मस्त चल रही है, जबरदस्त चल रही है, तो ऐसे क्वेश्चन का जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में दिखना चाहिए। तो जल्दी जल्दी से आप लोग क्या करो, कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर को क्या करो, बताओ, जल्दी से बताओ कि क्वेश्चन नंबर वन जो आपको स्लाइड में दिख रही है इसका राइट आंसर क्या होगा। लिखा हुआ है what is the what is the heat generated, है ना, और हीट जनरेटेड जो निकालना वो किसमें निकालना है, जूल में। In a heating element of resistance eight hundred ohm, resistance का मान कितना दिया हुआ है, आठ सौ ओम दिया हुआ है। When a current of zero point two ampere passes through it for forty second, ठीक है, चालीस सेकेंड के लिए ज़ीरो पॉइंट टू एम्पियर की करंट उससे क्या होती है, पास होती है। तो बताइए कि उसमें कितना हीट जनरेटेड होगा, है ना। तो इस क्वेश्चन को अगर जहां तक बर्बाद करने की बात हुई, और अगर मैं ये क्वेश्चन अगर आपके पेपर में आते हैं तो आप इसे कैसे बर्बाद करोगे, आओ मैं इसकी कला सुनाता हूँ, सिखाता हूँ प्यार से। देखिए हीट जनरेटेड का फॉर्मूला होता है एच बराबर होता है आई स्क्वायर, क्या होता है मेरे दोस्त, आई स्क्वायर आर टी होता है, ठीक है। अब बताइए आई क्या है, करंट, करंट दे रखा है zero point two, zero point two को लिख सकते हैं टू बाई टेन, और इसका स्क्वायर करोगे तो इसी चीज को एक बार और मल्टीप्लाई कर दो। रेजिस्टेंस का मान है कितना, आठ हंड्रेड, और टाइमिंग दिया हुआ है चालीस सेकेंड। बस इतना ही तो काम करना है। इसके बाद इसको कैलकुलेट कर देना, काट देना, आंसर आ गया जीरो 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 से ये दोनों जीरो खत्म हो गया। दो दूना चार, चार दूना चार गुना आठ कितना होता है, थर्टी टू, बत्तीस, बत्तीस चौका कितना होता है, बत्तीस चौका होता है एक सौ अट्ठाईस, और ये रहा हमारा जीरो। और ये जो आया है वो किस में आया है, जूल में, यानी इसका जो राइट आंसर होगा प्यारे मित्र वो होगा option number option number B will be the right answer. तो कितने ऐसे मेरे प्यारे मित्र हैं जिनका आंसर ऑप्शन नंबर बी है, जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताओ कि कितने ऐसे लोग आप लोगों में से हैं, कितने मेरे जोहार साथी हैं, कितने मेरे युवा साथी हैं जिनका आंसर बी आ रहा है। जल्दी जल्दी से सारे लोग कमेंट कर दो, एकदम लाइन में कमेंट करो, सारे की कमेंट लाइन में होना चाहिए। देखो मैं आप लोगों के लिए आज रक्षाबंधन है और आज मैं क्लास ले रहा हूँ। क्यों ले रहा हूँ? ताकि हमारे दोस्त रक्षाबंधन तो साइड में है, लेकिन उन्हें सबसे पहले क्या चाहिए, नौकरी। रक्षाबंधन तो हर एक साल आप मनाएंगे, लेकिन आपको चाहिए नौकरी। यही कारण है कि मैं रक्षाबंधन के दिन भी आपको एक क्लास ले रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर तो हो गया भाई ऑप्शन नंबर बी, और हमारे सारे दोस्तों का भी आंसर बी ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये आपका क्या रहा, राइट आंसर। नेक्स्ट हम लोग लेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड। देखिए ये रहा क्वेश्चन नंबर सेकंड, बोलता है यदि किसी वस्तु को ऊर्ध्वाधर दिशा में ऊपर की ओर क्या किया जाता है, फेंका जाता है, तो अधिकतम ऊंचाई पर इसकी क्या, इसकी क्या हमें जवाब देना है। कहता है when an object is thrown vertically upward at its maximum height, its क्या, its potential energy is zero, its momentum is maximum, its kinetic energy is zero, its gravitational force is maximum. What will be the right answer of this question my dear student? No late no wait, जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताओ कि क्वेश्चन नंबर दो का आंसर क्या होगा। नो लेट करो ना वेट करो, यानी कोई बहसबाजी नहीं चलेगी, सीधे हमारी फोकस क्वेश्चन पे होगा और आंसर पे होगा, इधर और उधर की कोई बात नहीं होगी। लेकिन हाँ, झारखंड सीजीएल को तो इस बार रहने नहीं देंगे, एकदम पूरी रूप से बर्बाद करेंगे। जल्दी से बताओ कि क्वेश्चन नंबर जो दो दिख रहा है इसका राइट आंसर क्या होगा। What will be the right answer of question, है ना। तो when an object is thrown vertically upwards at its maximum height, its its kinetic energy is zero, यानी उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, जीरो होती है। क्या होती है, जीरो होती है। इसका मतलब ये है कि क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर क्या है, सी है। तो जितने लोग का आंसर सी है, जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताओ कि सर मेरा भी सी है, मेरा भी सी है, मेरा भी सी है, मेरा भी सी है। जल्दी जल्दी से कमेंट कर दो, ठीक है, जल्दी जल्दी से। अब चलिए इसका हम लोग डिटेल्स जानकारी लेते हैं। देखिए अभी मैंने बोला था इसका राइट आंसर क्या होगा, सी होगा। अब देखिए मैंने क्या कर दिया है, बहुत चीजें इसको बढ़िया से क्या कर दिया है आपके लिए लिख दिया। देखिए अधिकतम ऊंचाई पर गतिज ऊर्जा क्या हो जाती है, शून्य हो जाती है। यानी कि मैं आप लोग को बढ़िया से लिख कर लेकर आया हूं और रेड भी कर दिया हूं ताकि आपकी ध्यान एकदम डायरेक्ट वहां पर चला जाए जहां पर आपकी की आंसर होने वाली है, ठीक है। तो इस पीडीएफ को कैसे प्राप्त करोगे, तो आप अपने टेलीग्राम चैनल पे क्या करना, आप अपना टेलीग्राम चैनल खोलना और सर्च करना। क्या सर्च करोगे, तो सर्च करोगे at the rate E D U F I B E R, EduFiber online. जब ये सर्च करोगे ना तो एक लिंक आएगा, है ना, एक चैनल आएगी, उस चैनल पे क्लिक करके आप हमारे सारे पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हो। जैसे ही क्लास खत्म होगी आपके आधे घंटे के अंदर इस क्लास का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पे अपलोड हो कर दी जाएगी, जहां पर आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके आराम से जब आपको मन न लगे तो इन पीडीएफ को खोलिए और सिलसिलेवार ढंग से पढ़ लीजिए, ताकि एक भी क्वेश्चन झारखंड सीजीएल में आपसे बर्बाद नहीं होना चाहिए। कैसे, कैसे, कहाँ, यहाँ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। आइए, कहता है dot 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 contributes towards global warming.
तो it is called a green house gas dot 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 वैश्विक उष्मन में योगदान देती है, अतः इसे ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, मीथेन। इस क्वेश्चन की अगर बात करूं मेरे प्यारे मित्र, तो ये क्वेश्चन जो है ना वो भारत में ऐसा कोई एग्जाम ही नहीं है जिसमें ये क्वेश्चन ना आया हो। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपके पेपर जो होने वाले हैं चौदह और पंद्रह अक्टूबर को, उस पेपर में भी ये क्वेश्चन दिखाई दे। तो जल्दी से बताओ कि क्वेश्चन नंबर जो तीन दिख रहा है उसका राइट आंसर क्या है। अगर आपकी तैयारी मस्त चल रही होगी, जबरदस्त चल रही होगी, तो समझ लो कि इस टाइप के क्वेश्चन जो साइंस के दिख रहे हैं स्लाइड में, ऐसे क्वेश्चन का जवाब आपसे निकल कर आना चाहिए। तो जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताओ कि क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर क्या है। जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, न लेट कीजिए न वेट कीजिए, बर्बाद टाइम को नहीं करना है ना, एकदम टाइम बहुत कीमती है। मेरे पास पैंतालीस दिन का समय बचा है। कल मैं आपको बताऊंगा कि पैंतालीस दिन में कैसे प्लानिंग के साथ हम पढ़ेंगे कि हमारा हर एक पोर्शन कवर हो जाएगा और मैं एग्जाम को बहुत बढ़िया ढंग से क्या कर पाऊंगा, दे पाऊंगा। तो इसका जो राइट आंसर है मेरे प्यारे मित्र वो है क्या, मीथेन, यानी कि option number D will be the right answer of this question. तो क्वेश्चन नंबर तीन का जो राइट आंसर होगा वो डी होगा। ठीक है, अब आओ इस क्वेश्चन से रिलेटेड आपको ढेर सारी जानकारियां बताता हूं। देखो सबसे पहले देखो आंसर क्या है, डी है। अब ढेर सारी जानकारियों को मैंने रीड करके लाया है। देखो यहाँ पर मीथेन दिख गया आपको, दिख गया कि नहीं? एक बार जल्दी से कमेंट करो, आप लोग को दिख रहा हो, क्या दिख रहा है, मीथेन। तो मीथेन जो है वो इसका राइट आंसर है। और इन सारी जानकारियों को आपको बाद में क्या कर लेना है, पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ लेनी है। नेक्स्ट मेरे प्यारे मित्र चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पे। लिखा हुआ है कि हीलियम परमाणु जब एक इलेक्ट्रॉन खोता है, देखिए क्या बोला, हीलियम परमाणु जब एक इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, खोता है, तो निम्नलिखित में से किसका निर्माण होता है? जब इलेक्ट्रॉन को खोगे तो किसका निर्माण होगा, हमसे ये पूछा है। What is formed when helium atom loses and loses one electron. एक इलेक्ट्रॉन को अगर खोएगा हीलियम एटम तो किसका निर्माण करेगा? पहला है कि प्रोटॉन का निर्माण करेगा, पॉजिटिव हीलियम आयन का निर्माण करेगा, निगेटिव हीलियम आयन का निर्माण करेगा, अल्फा पार्टिकल का निर्माण करेगा। सबसे पहली बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब कोई भी है ना, जब कोई भी एलिमेंट है ना अपना एटम को खोता है तो उस पर पॉजिटिव चार्ज का निर्माण होता है। किसका होता है? पॉजिटिव चार्ज का निर्माण होता है। It means हमारा जो राइट आंसर होने वाला है वो क्या होगा, बी होगा। तो क्वेश्चन नंबर जो चार है मेरे दोस्त, उसका राइट आंसर बी होगा। अब हमारे कितने नौजवान साथी हैं, कितने मेरे जोहार साथी हैं जिनका आंसर इस क्वेश्चन का बी है, जल्दी से दनादन कमेंट करके बताओ कि सर मेरा भी आंसर बी था, मेरा भी आंसर बी था, मेरा भी आंसर बी था। जल्दी से लाइन से लोग कमेंट कर दो, तो लाइन से कमेंट करो ताकि मुझे लगेगा कि हमारे जोहार साथियों मन से पढ़ रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं मन से। तो जल्दी जल्दी से बताओ किनका किनका राइट आंसर बी था।
ठीक है, आओ अब इसकी डिटेल्स जानकारी आपको दिखाता हूँ। देखिए सबसे पहले आप देख लो आंसर क्या है, तो आंसर क्या है, बी नंबर, यानी कि पॉजिटिव हीलियम आयन बनाएगी। अब क्यों बनाएगी इसका पूरा रीजन इस इस डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो इसको मन से क्या कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पांच कहता है कि परमाणु सिद्धांत के अलावा, परमाणु सिद्धांत के प्रतिपादन के अलावा जॉन डाल्टन ने किस पर शोध किया था? यानी कि जो जॉन डाल्टन थे वो परमाणु सिद्धांत के बारे में तो बताए ही बताए थे, लेकिन इसके अलावा जॉन डाल्टन का जॉन डाल्टन का जो प्रयोग है वो और किस चीजों पर चल रही थी, इसके बारे में आपसे पूछा गया है। Apart from proposing atomic theory, what did John Dalton research on? क्या कर रहे थे? पौधे पे काम कर रहे थे, या कलर ब्लाइंडनेस पे काम चल रहा था उनका, या पेनिसिलिन पे काम चल रहा था, या प्लास्टिक पे काम चल रहा था? ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। और सुनो, बीस क्वेश्चन का ये प्रैक्टिस सेट है। जैसे ही बीस क्वेश्चन कंप्लीट होगा आप लोग अपना अपना कमेंट करके ये बताना कि आप लोग बीस प्रश्नों में से कितने प्रश्नों का उत्तर सही कर पाया। साथ ही साथ आज का इस बीस क्वेश्चन का लेवल बताना कि आपका लेवल इस क्वेश्चन इस क्वेश्चन का जो बीस क्वेश्चन है इसका लेवल कैसा रहा। ठीक है मेरे प्यारे मित्र, तो इस क्वेश्चन का जो राइट है आंसर है, क्वेश्चन नंबर पांच का जो राइट आंसर होगा, तो जॉन डाल्टन का जो शोध चल रहा था वो कलर ब्लाइंडनेस पे चल रही थी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। अब देखिए इसका ढेर सारी जानकारी आपको देता हूं। देखिए फिलहाल सबसे पहले आंसर देखिए क्या है, आंसर क्या है, बी है। ठीक है, अब आइए इसकी डिटेल्स जानकारी आपको देखने का। देखिए ये बहुत सारा डिटेल्स जानकारी आपको लिख कर लाया हूँ, है ना। देखिए रसायन विज्ञान के आणविक सिद्धांत और वर्णांधता पर उनका क्या चल रहा था, शोध चल रहा था। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छह, ये देखिए क्वेश्चन नंबर छह है, लिखा है कि निम्नलिखित का मिलान कीजिए। हमको मिलान करना है। इधर ऑर्गेनिज्म है यानी कि जीव है, और इधर उनका क्या है, फीचर ऑफ फिजन, विखंडन की विशेषताएं। तो हमसे पूछा गया क्या है कि अमीबा के बारे में। तो आइए, तो अमीबा के बारे में क्या कहता है, लिखा है कि बहुखंडन द्वारा अनेक संतति कोशिकाएं होती है, विखंडन एक निर्धारित तल पर होता है, विखंडन किसी भी तल पर होता है। देखिए अमीबा में अगर देखा जाए तो अमीबा में जो विखंडन होता है वो किसी भी तल पर होता है, यानी एक का क्या होगा, तीन होगा। और हमसे पूछा प्लाज्मोडियम है ना, लेशमिनिया, लेशमिनिया में क्या होता है जी, विखंडन एक निर्धारित तल पर होता है, विखंडन द्वारा संतति पर होता है, नहीं, विखंडन एक निर्धारित, यानी कि दो का दो हो जाएगा तो एक का क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, यानी तीन दो एक हो जाएगा, तीन दो एक, यानी ऑप्शन नंबर डी, यानी क्वेश्चन नंबर जो छह है मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, है ना। तो अमीबा में क्या होता है कि जो विखंडन होती है वो किसी भी सतह पर होता है, ऐसा जरूरी नहीं कि कोई फिक्स सतह पे हो। लेकिन जो हमारा लेशमिनिया है ना, इस पर एक निर्धारित तल पर ही होते हैं। कहाँ होती है, निर्धारित तल पर ही होते हैं। आइए अब इसकी डिटेल्स जानकारी हम लोग आपको देते हैं।
ये देखिए सबसे पहले इसका आंसर देख लीजिए क्या है, डी है। अब इससे रिलेटेड हम लोग जानकारी देखते हैं। देखिए ये देखिए ढेर सारी जानकारियां आपको मैं लिख कर ला दिया हूं। इसका क्या करना है, पीडीएफ डाउनलोड करना है और रात में सोते समय एक बार पढ़ लेना है। नेक्स्ट, अब हम लोग लेंगे question number next, question number सात। क्या लिखा हुआ है, विभिन्न पादप ऊतकों को किस आधार पर विभाज्योतक उत्तक तथा अस्थायी उत्तक में वर्गीकृत किया जाता है, है ना। What is the basis of classifying various plant tissues as meristematic, है ना, meris meristematic tissue and peri permanent tissue. Size के आधार पे या डिवाइडिंग कैपेसिटी के आधार पर, लोकेशन के आधार पर, या no option is correct. What will be the right answer of this question my dear students? Give me reply, give me reply, give me reply, give me reply in comment box. तो जल्दी से बताओ कि क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर क्या है। तो जो अस्थाई, यहाँ पर विभाजित एक उत्तक और अस्थाई उत्तक में जो क्लासिफिकेशन किया गया है वो किया गया है डिवाइडिंग कैपेसिटी के साथ, यानी कि option number B will be the right answer of this question. अब आओ, कितने लोगों का बी है जल्दी से कमेंट करके बताइए। कितने ऐसे मेरे दोस्त हैं, कितने ऐसे मेरे चाहने वाले हैं जिनका आंसर ऑप्शन नंबर बी है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। चलिए क्वेश्चन नंबर सात का देखिए राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर बी। और ये रहा डिटेल्स जानकारी, इसे एक बार जरूर पढ़िएगा। क्वेश्चन नंबर आठ, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण ने किस समुदाय के समान में नामित परजीवी फूलदार पौधे गलीडोविया, है ना, कोइकाइकिनोरस के एक नई प्रजाति की खोज की। Botanical Survey of India has discovered a new species of parasitic flowering plant, है ना, Gledovia coneconorum, named in the honour of which community. जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। ना लेट करना है ना वेट करना है, और आंसर इतना प्यार से देना है, है ना, कि बेटा एकदम दिल खुश हो जाए हमारी। तो जल्दी जल्दी से मेरे प्यारे मित्र, मेरे मेरे दोस्त, मेरे चाहने वाले नौजवान साथी, जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताओ कि आपका आंसर आठ का क्या है, आठ नंबर का आंसर क्या होगा। कोइंग क्या नाम है, देखो क्या लिखा हुआ है, कोइंग कोइंग कियानोरम, जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा। कौन कियारोरम, कियानोरम एक नई प्रजाति की खोज की है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी option number D will be the right answer of this question my dear students. Next question number हम लोग लेंगे नाइन। सिक्स किलोग्राम द्रव्यमान की किसी वस्तु पर बल लगाने से तीन सेकेंड में छह मीटर प्रति सेकंड से अठारह मीटर प्रति सेकंड तक त्वरित होती है। बल का परिणाम ज्ञात कीजिए, बल का परिणाम ज्ञात कीजिए। जल्दी जल्दी से बताओ कि फोर्स क्या होगा। लिखा है कि a body of mass six K G accelerated from six meter per second to eighteen meter per second in three seconds due to the application of a force on it. Calculate the magnitude of this force in Newton. हमें न्यूटन में निकाल के देना है। तो हम लोग सभी को पता है कि जो फोर्स इक्वल टू होता है वो होता है मास इनटू एसेलरेशन। तो सबसे पहले हम लोग एसेलरेशन निकालेंगे। एसेलरेशन बराबर क्या होता है? Final velocity minus initial velocity, है ना, और अपन में क्या टाइम। तो फाइनल वेलोसिटी कितना है? अट्ठारह, इनिशियल वेलोसिटी कितना है आपको छः, और टाइमिंग कितना लगा है तीन सेकेंड। तो अठारह में से गया बारह, बारह से तीन गया चार, चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये हमारा एक्सेलरेशन हो गया। अब हमको फोर्स निकालना है। मैग्नीट्यूड कितना दिया हुआ सिक्स के जी, ये मास कितना दिया हुआ सिक्स के जी, और एक्सेलरेशन कितना है फोर। तो भाई फोर्स कितना होगा छः चौका चौबीस न्यूटन, यानी आंसर कितना होगा ट्वेंटी फोर न्यूटन। कितने ऐसे मेरे मित्र हैं, कितने ऐसे मेरे दोस्त हैं जिनका आंसर भी चौबीस न्यूटन आ रहा है, यानी ऑप्शन नंबर सी। जल्दी जल्दी से कमेंट कर दो, जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताओ कि आप लोगों में से कितने लोग ऐसे हैं जिनका आंसर हमारे आंसर से मैच करता है, यानी कि जिनका आंसर कितना है ट्वेंटी फोर है। जल्दी से बता दीजिए। देखिए चलिए क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस क्या बोल रहा है? औसत को हम कुल उपयोग की गई ऊर्जा, है ना, कुल उपयोग की गई ऊर्जा को कुल कुल किए गए समय से विभाजित कर प्राप्त कर सकते हैं। किसकी औसत को प्राप्त कर सकते हैं? फोर्स का औसत को प्राप्त कर सकते हैं, या पावर के औसत को प्राप्त कर सकते हैं, या टॉर्क के औसत को प्राप्त कर सकते हैं, या मोमेंटम के औसत को प्राप्त कर सकते हैं। कहता है कि we obtain average by dividing the total energy consumed by the total time. अब देखिए कहता है एनर्जी को जब टाइम से डिवाइड करते हैं तो क्या मिलेगा? एनर्जी का फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर आर टी, और डिवाइड कर दो किससे, इसको टी से। तो मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले नौजवान साथी, ये टी और टी तो खत्म हो गया। तो ये जो आई स्क्वायर are है ना, ये फॉर्मूला बन जाता है किसका, पावर का। तो हम लोग किसको निकाल सकते हैं, पावर को निकाल सकते हैं, यानी option number B will be the right answer, है ना। जब हम एनर्जी को टाइम से डिवाइड करेंगे तो मुझे क्या प्राप्त होगा, पावर। सोचो क्वेश्चन को कितना घुमा कर आपसे पूछा गया है, इस चीज को समझो मेरे दोस्त, इस चीज को समझो मेरे प्यारे मित्र। इसका जो राइट आंसर है वो दस का क्या हो जाएगा, दस का बी, ये दस का कितना नंबर हो जाएगा, बी नंबर। ठीक है, तो जिनका जिनका भी आंसर हमारे से मैच करता हो वो जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताओ। तो ये देखो पूरा यहाँ पर डिटेल्स जानकारी दी गई है, आंसर क्या है, पावर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लेंगे ग्यारह। लिखा है कि which among the following noble gas has highest molar mass. कौन सा ऐसा नोबल गैस है जिसका हाईएस्ट मोलर मास है? पहला ऑप्शन है निम्नलिखित में से कौन से अक्रिय गैस का अणुभार सबसे अधिक है, किसका अधिक है ये आपको बताना है। पहला ऑप्शन है ये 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 ये, जल्दी से बताओ इन चारों में से कौन सा राइट आंसर है। तो इसका राइट आंसर है xenon, option number D. Option number D यानी कि ग्यारह का डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब क्यों राइट आंसर है ये आइए दिखाते हैं। आइए मेरे मित्र, मेरे चाहने वाले नौजवान साथी, देखिए सबसे पहले आंसर देखिए क्या है, ऑप्शन नंबर डी यानी कि जेनॉन। अब यहाँ पर ढेर सारी जानकारियां आपको दी गई है, इसे क्या करना है, बढ़िया से मन से एकदम रात में पीडीएफ को डाउनलोड करना है और पढ़ लेना है। ठीक है, इसमें बहुत सारी जानकारियां दी गई है, इसे पढ़ोगे तो आपके नॉलेज क्या होंगे, बढ़ेंगे, और आप से जब क्वेश्चन इधर उधर घुमा के भी पूछा जाएगा तो आप बता पाओगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह, जल्दी से बताओ क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंग की तरंग दैर्घ्य सबसे कम होता है? लो, कहा गया है कि which of the following electromagnetic waves has minimum wavelength. हमको मिनिमम वेवलेंथ पूछा गया है, तो बताइए तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जितने हैं उसमें सबसे कम वेवलेंथ किसका है? चार ऑप्शन को देखिए और जवाब देने की कोशिश कीजिए। तो पहला है अल्फा, दूसरा है गामा, तीसरा है इंफ्रारेड, चौथा है एक्सरे। इन चारों में से सबसे मिनिमम वेवलेंथ किसका है? जल्दी से कमेंट करके बताओ। आपने क्लास नाइन में भी पढ़ा रखा है, है ना, क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा साउंड एंड वेव, वहां पर भी आपने वेव के बारे में पढ़ा होगा। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ कि क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर क्या है। अगर आप तैयारी मस्ती से कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि मैं झारखंड सीजीएल निकाल लेंगे, तो इसका मतलब है कि इस टाइप के क्वेश्चन का जवाब आपके अंदर से निकलकर आना चाहिए। कहाँ? कमेंट बॉक्स में, तभी एक दिन आएगा कहाँ? एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है अपना गामा, यानी कि क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर क्या होगा? बी होगा। आइए अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड मैं आपको ढेर सारी जानकारियां दिखाता हूं। सबसे पहले मेरे देखिए मेरे दोस्त, क्या है आंसर, क्या है? गामा है। और अब इससे रिलेटेड आपको ढेर सारी जानकारियां देखो मैं लीक कर लाया हूं, इसे बढ़िया से एक बार इज्जत से क्या करने की आवश्यकता है, पढ़ने की आवश्यकता है, है ना। तो क्वेश्चन नंबर बारह का जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका, B number. Next question number तेरह, बोला गया है कि इधर पेशीय उत्तक दिया गया है और इधर हमको लिखा है कि अवस्थिति का प्रकार यानी कि कहाँ पाई जाती है। जैसे हमसे पहला है कि रेखित, ये जो पेशी होती है वो कहाँ पाई जाती है, तो ये पाई जाती है हमारा, है ना, जैसे ये तीसरा नंबर क्या है, कार्डियक। कार्डियक पाया जाएगा हार्ट में, यानी तीन का क्या होगा, एक होगा। तीन का क्या है, तीन, ये तो गलत हो गया। तीन का एक, तीन का एक और कहीं नहीं है, यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर ए है। इसका मतलब यह है कि रेखित जो है वो कहाँ पाई जाती है, रेखित पाई जाती है हमारे क्या लिम्स यानी हाथ और पैर में, और स्मूथ जो पाई जाती है वो हमारे आयरिस में पाई जाती है। तो इस प्रकार आप मिलान कर सकते हो, है ना। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए है। तो जिनका जिनका right answer option number A है उनकी कमेंट तो पक्का आनी चाहिए। और मेरे दोस्त अगर हमारी क्लास आपको अच्छी लगती है, मस्त लगती है, ज़बरदस्त लगती है, तो एक बार प्यारे मित्र लाइक करना तो मत भूलना, क्योंकि हमें भी पढ़ाने में आपको एनर्जी लगता है। तो एक बार जल्दी से हमारे दोस्त एक बार लाइक कर दो। जितने लोग हमारे क्लास को देख पा रहे हैं, अगर उनको क्लास अच्छी लग रही है तो एक बार लाइक कर दो मेरे दोस्त। और चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आगे भी बहुत क्लास में लेने वाला हूँ। अभी पैंतालीस दिन बचा हुआ है, पैंतालीस का पैंतालीस क्लास अभी और आने वाला है, यानी साइंस का नब्बे प्रैक्टिस सेट करवा दूंगा, इससे एक क्वेश्चन भी बाहर नहीं जाएगा। तो जल्दी जल्दी से सारे लोग सब्सक्राइब कर लो चैनल को अगर पहली बार आए हो तो, और एक बार बेल आइकन पे जरूर क्लिक कर देना ताकि आपको हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है। चलिए अब आइए हम लोग डिटेल्स जानकारी देखते हैं। तो ये देखिए क्वेश्चन क्या है आंसर, एक नंबर आंसर है। अब आइए आपको डिटेल्स जानकारी देखते हैं। तो ये देखिए इसका डिटेल्स जानकारी, इसे जरूर एक बार पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह बोला है कि आवृत्ति बीजी में बीजों के भीतर पौधे के अंडाशय वाली संरचना होती है जो डॉट डॉट कहलाती है। In angiosperm plant embryos in seed have a structure called क्या कहलाता है ये बताना है। स्पोर कहलाते हैं, वर्ड्स कहलाते हैं, स्प्राउट कहलाते हैं, या फिर आपको बीजपत्र कहलाते हैं। What will be the right answer of this question my dear students? Question number चौदह का राइट आंसर क्या है जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ, है ना। तो जितने लोग पहली बार आए हैं क्लास को आराम से शुरू से अंत तक देखिए और समझिए कि क्वेश्चन किस किस लेवल का सर करवा रहे हैं, है ना। आंसर दीजिए और लास्ट में जाते जाते क्लास को लाइक करके जाइए और ये भी बताइए कि जो लेवल है क्वेश्चन का वो कैसा है। और टफ टफ क्वेश्चन करवाऊं, तुम लोग खाली बताओ, जितना टफ टफ बोलोगे उतना टफ टफ करवाऊंगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि बीज पत्र है। तो चौदह का राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर। अब आइए इसका डिटेल जानकारी आपको दिखाता हूं। सबसे पहले देखिए आंसर क्या है, डी है। अब ये रहा इसकी डिटेल्स जानकारी, इसे जरूर पढ़िएगा, इसे पढ़िएगा तभी आपके ज्ञान के अंदर की क्या होगी, ग्रोथ होगी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह बोला है कि यदि हजार न्यूटन प्रणोद पांच वर्ग मीटर क्षेत्र पर लगाया जाता है तो दाब की गणना क्या होगा। Calculate the pressure if a thrust of one thousand newton is applied to an area of five metre square. तो हम लोग को निकालना क्या है, प्रेशर। प्रेशर का फॉर्मूला होता है आपको थ्रस्ट अपन क्या होता है एरिया is equal to क्या होता है प्रेशर। तो थ्रस्ट कितना है हजार, एरिया कितना है पांच, पांच से काट दो इसको, यानी दो सौ पास्कल हो जाएगा। तो जो राइट आंसर है मेरे प्यारे मित्र वो क्या होंगे, दो सौ होंगे। तो कितने ऐसे लोग हैं, कितने ऐसे मित्र हैं, कितने ऐसे चाहने वाले मुझे हैं जिनका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर ए है। कमेंट करके बताइए, बताओ मेरे जोहार साथियों। तो इस राइट आंसर क्या हो गया, option number A. Next question number लेंगे हम लोग कितना, आपको सिक्सटीन यानी कि सोलह नंबर क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन बहुत ही मस्त क्वेश्चन है। हमसे पूछा गया है कि वन किलो वाट क्या होता है, वन के डब्ल्यू एच क्या होता है, इसके बारे में जानकारी देना है। तो वन के डब्ल्यू एच बराबर होता है मेरे दोस्त, वो होता है आपको आपको छत्तीस लाख जूल होता है। छत्तीस लाख क्या होता है, जूल होता है, है ना। एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि वन किलो वन किलो वाट बराबर कितना जूल होता है, तो बोलिएगा छत्तीस लाख जूल होता है। इसको जब कन्वर्ट करोगे ना तो हम लोग लिख सकते हैं three point six into ten to the power six joule लिख सकते हैं, ठीक है। तो बताओ ये चीज तो हमारे ये वाली पार्ट तो हमारे क्वेश्चन में दे रखा है, तो कितने की आवश्यकता है, तो थ्री पॉइंट सिक्स की आवश्यकता है, यानी कि option number B will be the right answer. यानी क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी होगा। और इतने को, इसी को मेरे दोस्त, है ना, इसी को क्या बोला जाता है, इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, इसी को बोलते हैं एक यूनिट, एक यूनिट के नाम से जानते हैं, ठीक है। और ये होती है कॉमर्शियल यूनिट होता है। क्या होता है मेरे दोस्त, वन के डब्ल्यू एच जो है वो कॉमर्शियल यूनिट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग लेंगे सत्रह। जल्दी से बताओ क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर क्या होगा। ना लेट करना ना वेट करना, सीधे आंसर धनाधन दे देना। तो जल्दी से बताओ। कहता वे तत् कहता एक तत्व के समस्थानिकों में है ना isotopes of an element have, isotope में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या बराबर होती है, जबकि न्यूट्रॉन क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं। आइए देखते हैं ऑप्शन में क्या क्या दे रखा है। है सेम फिजिकल प्रॉपर्टीज होता है, डिफरेंट केमिकल प्रॉपर्टीज होते हैं, डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स होता है, या डिफरेंट ऑफ एटॉमिक नंबर होता है। नहीं, डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होता है, यानी न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है सत्रह का वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आइए इसकी डिटेल्स जानकारी आपको देते हैं।
देखिए सबसे पहले आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी। अब इसकी डिटेल्स जानकारी यहां पर लिख दिया गया है, यहां पर डिटेल्स जानकारी लगा दिया गया। देखो क्या है, न्यूट्रॉनों की जो संख्या है वो क्या होती है, भिन्न होती है। ठीक है मेरे दोस्त, तो इसे जरूर पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह लिखा है कि which type of epithelial tissue allows transformation of an substance through a selective permeable surface in the lining of food vessels और lungs alveoli। किस प्रकार के एपिथेलियन ऊतक आहार नली के अस्तर अथवा फेफड़ों की कुपिका में वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली द्वारा पदार्थों के संवहन की अनुमति देते हैं? बताइए। चार ऑप्शन है। इतने बड़े क्वेश्चन देख के ही लोग सोचते हैं सर ये नहीं बनेगा, लेकिन ऑप्शन को पढ़ो तब ना समझ में आएगा कि रियल में आंसर क्या है। चलिए जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। सिंपल है ना, सरल सल्की एपिथेलियम है, स्वरित सल्की एपिथेलियम है, है ना, स्तरित है, ये क्षमाविल्की है, या एक है हमारा घनाकार है। जल्दी से बताइए ये ऐसा किसकी वजह से होती है, जल्दी से बताओ, ना लेट करना ना वेट करना। ये क्वेश्चन एकदम सुपर क्वेश्चन में से एक है मेरे दोस्त। ये क्वेश्चन का जो लेवल है ना ये सुपर है, और ये क्वेश्चन हमारे प्रीवियस एग्जामों का ही पूछा हुआ है। तो ना लेट करना है ना वेट करना है, इसका राइट आंसर दे देना है ऑप्शन नंबर क्या, ए, यानी क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का राइट आंसर ए है। अब आइए इसकी डिटेल्स जानकारी हम लोग आप क्या करते हैं देखते हैं, और जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताओ कितने लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए था। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर ए है। अब इसकी डिटेल्स जानकारी हम लोग यहाँ से लेते हैं। देखिए साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ है एकदम सिल्की सिंपल है ना, मोशन एपिथेलियम, यानी कि सिल्की एपिथेलियम, सरल सिल्की सल्की एपिथेलियम। ठीक है मेरे दोस्त। नेक्स्ट अब लेता हूं क्वेश्चन नंबर क्या, क्वेश्चन नंबर लेते हैं हम लोग उन्नीस। ना लेट करना है ना वेट करना है और देना है आंसर टनाटन दनादन। चलिए जल्दी से बताइए, जीवाणु, नील हरित शैवाल अथवा साइनोबैक्टीरिया तथा माइकोप्लाज्म किस जगत के जीवों का उदाहरण है? ना लेट करो ना वेट करो और झारखंड सीजीएल को बर्बाद करो। तो जल्दी से बताओ क्वेश्चन नंबर उन्नीस का तो आंसर मैं समझता हूं कि हमारे सारे विद्यार्थी दे देंगे, क्योंकि ये बहुत ही अच्छे कैटेगरी का क्वेश्चन है और बहुत एग्जामों का पूछा हुआ भी क्वेश्चन है और आपने बहुत बार इसे देखा भी होगा। तो जो जीवाणु होते हैं और नील हरित शैवाल जो होता है और जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं वो किस किंगडम में आते हैं? प्लांटे में आता है, मोनेरा में, प्रोटिस्टा में या एनामिलिया में? तो ये आते हैं मोनेरा में। ऑप्शन नंबर क्या, अरे क्या बोलो, कमेंट तो करो, क्या बोलोगे? बी। बी क्या है इसका राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट, अब मैं आता हूं इसकी डिटेल्स जानकारी देता हूं। आओ देखो, देखिए ये इसका राइट आंसर है, आप लोग को स्लाइड में दिख रही होगी, और ये इसकी डिटेल्स जानकारी है। इसे क्या करना है, पीडीएफ को डाउनलोड करके आराम से प्यार से इज्जत के साथ पढ़ लेना है। क्वेश्चन नंबर बीस जो कि लास्ट क्वेश्चन है, और लास्ट क्वेश्चन के बाद मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछूंगा। एक तो क्वेश्चन पूछूंगा कि आपने कितनों क्वेश्चन का जवाब इस बीस प्रश्नों में से सही सही दिया। दूसरा चीज ये पूछूंगा कि आप ये बताओ कि आज का जो प्रैक्टिस सेट था प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का, उसका लेवल कैसा था, लो लेवल था, हाई लेवल था, मॉडरेट लेवल था, या फिर मजा आ गया। ठीक है, तो यहां पर बोल रहा है किसी तार का प्रतिरोधकता, find the resistance in mega ohm. हमें रेजिस्टेंस निकालना है mega ohm of a wire, length ten metre, length कितना दे रखा है ten metre, cross section area है one centimetre square and mode of material of resistivity hundred mm. तो हम लोग जानते हैं कि रेजिस्टेंस बराबर होता है रो एल बाई ए होता है। अब बताओ रो कितना दिया हुआ है हंड्रेड ओम, रेजिस्टेंस से ये लेंथ कितना दिया दस मीटर, और एरिया दिया हुआ है सेंटीमीटर में, तो एक सेंटीमीटर को एरिया को कन्वर्ट करोगे तो ये हो जाएगा one by hundred upon one by hundred, ये आ गया मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में, है ना। अब देखो तो ये कितने हो जाएंगे हजार इंटू दस, और ये कहाँ चल जाएंगे ऊपर, तो ये भी हो जाएंगे हजार सौ पर ये दो जीरो। अब इसको मेगा ओम में लाना है तो इसको क्या करो हजार से डिवाइड कर दो। मेगा ओम में लाना है तो भाई टेन टू the power, ये देखो एक पर छः जीरो से क्या करना है डिवाइड, एक से एक पर छः जीरो से डिवाइड कर दोगे तो ये मेगा ओम में कन्वर्ट होता है, तीन और तीन छः खत्म, चार पाँच चार हो गया, पाँच हो गया, छः खत्म। तो राइट आंसर कितना हो जाएगा दस मेगा ओम, दस मेगा ओम। तो राइट आंसर जो है मेरे दोस्त वो ऑप्शन नंबर क्या है, डी है। तो क्या आपका भी राइट आंसर डी है? जल्दी से कमेंट करके बताओ। तो अब मुझे ये बताओ कि आपने बीस प्रश्नों में से कितने प्रश्नों का उत्तर सही दिया है, जल्दी से जल्दी से कमेंट करके बताओ। और ये भी मुझे बताओ कि आज जो है ना आपको प्रीवियस ईयर का जो सेट प्रैक्टिस सेट करवा रहा हूँ छियालीस नंबर, आज इकतीस अगस्त का दिन है, रक्षाबंधन आज भी है और कल भी लोग मनाए हैं। भारतवर्ष आजकल क्या हो रहा है ना, भारतवर्ष में जो त्योहार है, जो फेस्टिवल है ना, वो दो दो दिन का हो गया। बहुत सारे ऐसे पर्व है जो दो दो दिन का मनाया जा रहा है, पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले नौजवान साथी। तो आज भी लोग मना रहे हैं और कल भी लोग मनाए हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ जितने लोग आज मना रहे हैं उनका भी शुभ रक्षाबंधन गया हो जाए, और जो जिनका हो चुका है उनका भी मस्त जाए। ठीक है, तो जल्दी जल्दी से बताओ कि आज जो क्वेश्चन का लेवल कैसा था और बीस प्रश्नों में से आपने कितने प्रश्नों का उत्तर सही दिया। देखो रक्षाबंधन के दिन भी मैं पढ़ा रहा हूँ, क्यों? ताकि हमारे दोस्त का नौकरी पक्का हो। तो जल्दी जल्दी से जवाब दो। और जितने लोग लाइव पहली बार आए हैं, हमारे क्लास को पहली बार देख रहे हैं, पहले क्लास को देखिए, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करके जाइए, है ना, और बेल आइकन को भी दबा लेना ताकि हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आपको सही सलामत चला जाए। तो जल्दी जल्दी जवाब दो, ठीक है। चलिए, तो आपका आज का जो दिन है मेरे दोस्त वो एकदम क्या रहे, मस्त रहे, जबरदस्त रहे, और आपकी रक्षाबंधन एकदम बढ़िया जाए, आपके माता पिता भाई बंधु सभी लोग खुश और तंदुरुस्त रहे। Thank you, bye bye.